एक आइडियल स्टूडेंट की डेफिनेशन क्या होती है। उसे ये याद आता है कि बहुत सारे लोग हैं जिने प्रूव करके दिखाना है, कुल मिला कि उसका फोकस सिर्फ अपने टारगेट पर होता है, और तभी वो जल्दी से अचीव कर पाता है, और अगर हम बाकी स्टुडेंट की बात करें, तो कभी चार घंटे पढ़ते हैं, र परिक्षा आने पर जाते हैं, समझदार लोग हमेशा परिक्षा आने के कुछ महीनों पहले से तयारी शुरू कर देते हैं, ताकि जब परिक्षा है तो वो अपने आपको तयार उस समय मान सकें, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जो आप भी जानते हो, वो अपनी आदत जैसे आदत बदलने पर आपको काम करना चाहिए, आपको पूरा फोकस, आप एक चीज़ समझ ना, जिस दिन आप कुछ बन जाओगे ना, पूरी दुनिया आपको फॉलो करेगी, आप कई बार ऐसे लोगों को मेंटेन करने में अपना टाइम वेस करते रहें, तो आप सोच तुम्हें मेंटेन करेंगे, तो लोगों को मेंटेन मत करो, ऐसे बनो की लोग तुमसे व्यभार मेंटेन करें, उसके लिए तुम्हें सब छोड़ कर, हर चीज़ का त्याग करके, अपने टारगेट के लिए लगना पड़ेगा, है ना, कुछ ऐसे बनो की लोग तुम्हें लोगों को maintain मत करो, कुछ हासिल नहीं होगा, काम, लोग सिर्फ काम निकालना जानते, जिस दिन लगेगा कि तुम अब किसी काम के नहीं हो, बेकार हो, ना तुम जीवन में कुछ कर पाए, लोग तुमें छोड़ देंगे, वो कोई भी हो सकता है, लेकिन कुछ बन गए, तो ल दूसरे हमारी शादी में आए, ठीक है, अगर तुम बेरोजगार रहे, तो तुमारी शादी में कोई नहीं आएगा, कितनी लोग की शादी में चले जाओ, और अगर तुम किसी के शादी में नहीं गए, और कुछ बन गए, तो बिना बुलाए लोग तुमारी शादी में आ लिए ठीके